कोरोना महामारी के चलते जला सोलन के अधिकांश विवागों के उचाधिकारी और करमचारी एक योधा की भांती अपनी कर्तवे का पालन कर रहे हैं वहीं अर्कियों मंदल का सिंचाई एवं जनस्वास्ते विवाग भी पूरी तरह से अपने कर्तवे पालन में जुटा है अर्कि सिंचाई विवाग के करमचारी मास्क पहन कर वो सोशल डिस्टेंसिंग जैसे आदेशों का पालन करते हुए कारे में लगे हुए हैं अर्कि में सिंचाई विवाग के करमचारी के साथ साथ उचाधीकारी भी अर्कि की जनता को सवच्छेवं नियमित जल आपूर्ती सुनिश्चित करने के लिए लगातार पेजल योजनाओं के दौरे कर रहे हैं इसी के तहट विवाग की अधिशासी अभ्यानता कंचन शर्मा ने अर्कि की शालागाट सहित अन्य पेजल योजनाओं का दौरा कर करमचारीों को आवशक दिशा निर्देश दिये और साथ ही किसी स्थान पर छोटी छोटी आरही समस्याओं का भी मौके पर ही निदान किय इतना ही नहीं समय समय पर पेजल योजनाओं के तहट पंप हाउसों को भी सेनिटाइज किया जा रहा है अधिशासी अभ्यानता कंचन शर्मा ने संतोश व्यक्त किया कि विभाक का कारे सुचारू रूप से चल रहा है सभी करमी सरकार के आदेशों के अनुसार समाजे के द क्यूंकि जल ही जीवन है उन्होंने लोगों से ये भी आहवान किया है कि आगे गर्मियों का मौसम आने वाला है और इस मौसम में कई बार पेजल आपूर्थी की कमी हो जाती है इसलिए लोग जल की कीमत को समझते हुए उसका सदू प्योग करें करोना महमारी से द्रही कर रहा है और इस अद्रिश्य वायरस से लड़ने के लिए आज ठारत का हर विभाग एक करोना वार्यों की तरहा एक करम वीर की तरहा हर व्यक्ति को असेंशल ओमेडिटीस देने के लिए कारे रथ है और मैं भी अपने जल शक्तिवी भाग किमाचर प्रदेश सरकार अर्खी मंडल जिला सोलन में आज यूंकि जल एक हमारी जीवन के लिए सबसे महतोपून तत्व है और हर घर में शुद्ध जल मिले और इसकी सुचारू रूप से आपूर्ती हो इसके लिए जल शक्ती भी भाग सभी अधिकारी हमारे सभी फिल करमचारी दि और जल का शुद्ध करन ठीक से हो रहा है या नहीं हो रहा है फिल स्टाफ हमारे किस तरह से काम कर रहे हैं उनको कुल परिशानी तो नहीं है यह सबने रिक्षन करने के लिए आज मैं शालागार उठाओ जल पर योजना पर आई हूँ और मुझे इस बात की भग खुशी है कि सारा का सारा काम सुचारू रूप से चल रहा है जल का पूरा शुद्ध करन ठीक तरह से किया जा रहा है फिल स्टाफ जो है वो प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग के मते नजर करते वे काम कर रहा है सबने लवस पहम रखे हैं सबके फेस पे मास्क हैं और पूरे के पूरे सिटी चैनल के लिए अरकी से शहनाज भार्थिया के साथ दयाराम कशिप की रिपोर्ट